Welcome to my YouTube channel Bseb Board online classes. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे हिंदी, ठीक है, Class 10th Hindi के महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। ये जितना भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है दोस्तों 2018 के फर्स्ट टर्म एनुअल एग्जाम में आया हुआ है, यानी प्रथम पाली में ये फर्स्ट टर्म में एग्जाम में आया हुआ है 2018 के। जितना भी ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन रहेगा 2018 में आया हुआ है हिंदी के प्रथम पाली के, आप लोग को ये वीडियो में पूरा का पूरा मिल, मिल जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो आप लोग ये वीडियो को स्किप ना कीजिएगा और अपने दोस्तों में जरूर शेयर कीजिएगा। अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल का बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा, ठीक है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों पहला क्वेश्चन की ओर ले चलते हैं। देखिए दोस्तों 2018 में फर्स्ट टर्म में पहला क्वेश्चन आया हुआ है, बुढ़ापे, बुढ़ापे में इंसान की बिल्कुल बच्चा बन जाता है, इस वाक्य में बुढ़ापे कौन सी संज्ञा है, ठीक है दोस्तों। बहुत ही स्टार है, बुढ़ापा कौन सा संज्ञा है, ऐसे भी पूछ देता है कि बुढ़ापा कौन सा संज्ञा है, ये भी सवाल आया हुआ है। देखिए पहला ऑप्शन है जातिवाचक, व्यक्तिवाचक, भाववाचक, समूहवाचक। तो दोस्तों बुढ़ापे कौन सी संज्ञा है इसके बारे में बताना है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, भाववाचक संज्ञा, ठीक है। भाववाचक संज्ञा बुढ़ापे में इंसान बिल्कुल बच्चा की तरह हो जाता है। चलिए आगे आगे देखेंगे दो नंबर क्वेश्चन। देखिए दोस्तों दो नंबर क्वेश्चन हमारे पास है, विशेषण के मुख्यतः कितने भेद हैं? विशेषण के मुख्यतः कितने भेद हैं? चार, तीन, पाँच, दो, ठीक है दोस्तों। व्याकरण का मैं एक अलग सा वीडियो बना चुका हूं, अगर आप लोग ये वीडियो नहीं देखे हुए हैं तो डिस्क्रिप्शन में जाइए, व्याकरण का सारा निचोड़ देख लीजिए, ठीक है, ताकि आप लोग को मालूम हो सके कि विशेषण में, कारक में, संज्ञा में, सर्वनाम में कितना भेद होता है, लिंग में कितना भेद होता है, और उसका निचोड़ जितना जानना है आप लोग को जान लीजिए, ठीक है। तो आप लोग को वो वीडियो ना देखना भूलें। तो देखिए दोस्तों इसका राइट आंसर होगा दो नंबर का option number A is right answer होगा चार। विशेषण के मुख्यतः चार भेद होते हैं। चलिए तीन नंबर क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों। तीन नंबर क्वेश्चन देखिए, आपने क्या खाया, ठीक है, आपने क्या खाया, इस वाक्य में क्या कौन सा सर्वनाम है? इसमें पूछ रहा है आपने क्या खाया, तो जो ये क्या है ना, इसमें वाक्य क्या है, कौन सा सर्वनाम है, तो वो बताना है। निश्चयवाचक सर्वनाम है, निजवाचक सर्वनाम है, नहीं दोस्तों अनिश्चयवाचक लिखा हुआ है, सॉरी इसके लिए। बी सी में है दोस्तों प्रश्नवाचक, और डी में क्या है, पुरुषवाचक सर्वनाम, ठीक है। तो आप लोग का तीन का राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, प्रश्नवाचक सर्वनाम। क्या जो लग गया, आपने क्या खाया, आपने क्या पिया, आपने कहाँ जा रहे हैं, ये सब जितना है क्वेश्चन टाइप का जो सवाल होता है उसमें प्रश्नवाचक सर्वनाम लगता है, ठीक है दोस्तों। तो चलिए चार नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। तो देखिए दोस्तों चार नंबर क्वेश्चन हमारे पास है, भविष्य काल के प्रकार कितने प्रकार होते हैं, ठीक है, भविष्य काल के कितने प्रकार होते हैं, चार, तीन, दो, पाँच, ठीक है। तो इसका राइट आंसर होगा option number B is right answer होगा, भविष्य काल का तीन राइट आंसर होगा, ठीक है, तीन काल होते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे, पांच नंबर क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, दयोधन का संधि विच्छेद क्या है? दयोधन का संधि विच्छेद, तो दोस्तों दधि, ठीक है, दधि प्लस उदन, दधि प्लस उदन, दधि प्लस उदन और दधि प्लस औदन। तो दोस्तों ये सब देखिए ऑप्शन को राइट और ध्यान से देखेंगे तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा पांच नंबर का option number B is right answer होगा दधि प्लस ओदन, ठीक है, इसका राइट आंसर होगा देवधन का संधि विच्छेद। देखिए संधि विच्छेद का भी एक अलग से वीडियो आने वाला है, तो आप लोग ये चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। आपका सभी विषय का यहाँ पर तैयारी महत्वपूर्ण कराया जाता है। देखिए छः नंबर क्वेश्चन हमारे पास है दोस्तों, राम ने भिखारी को पैसे दिए, इस वाक्य में किस प्रकार के कारक विभक्ति है? ठीक है, राम ने भिखारी को पैसा दिया है तो इसमें किस कारक की विभक्ति यानी कि कौन सा कारक इसमें काम कर रहा है? देखिए कर्म, संप्रदान, संबंध या करण। तो दोस्तों छह का जो राइट आंसर होगा ना option number B is right answer होगा, संप्रदान कारक इसमें विभक्ति हो रहा है। चलिए आगे देखेंगे सात नंबर क्वेश्चन। तो दोस्तों देखिए सात नंबर क्वेश्चन हमारे पास है, लौह पुरुष में कौन सा समास है? लौह पुरुष में कौन सा समास है जो द्वंद्व है या नई समास है या क्रमधार्य समास है या डी में दिया है द्विगु समास। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा option number C is right answer होगा। क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी क्रमधार्य समास, ठीक है, लौह पुरुष में कौन सा समास है? कर्मधारय समास। चलिए आगे बढ़ेंगे आठ नंबर की ओर। देखिए आठ नंबर क्वेश्चन हमारे पास है, निर्जन में कौन सा उपसर्ग है? ये सब जितना क्वेश्चन है ये 2018 के एनुअल एग्जाम फर्स्ट टर्म में आया हुआ है, यानी प्रथम पाली में ये क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है। क्वेश्चन बैंक में आप लोग मिला सकते हैं। अगर आप लोग ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो इसको लाइक जरूर कीजिए और कमेंट अपने तरफ से जरूर कीजिएगा दोस्तों, ठीक है। चलिए पहला ऑप्शन दिया है नी, बी में है निर, नी और निर, ठीक है। देख लीजिए ऑप्शन, इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर आठ का बी, क्या होगा? निर, ठीक है, निर इज राइट आंसर होगा। ये भी ये भी, ठीक है, दोनों सेम टू सेम दिया हुआ है, आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी निर। चलिए आगे देखेंगे दोस्तों नौ नंबर क्वेश्चन। देखिए नौ नंबर क्वेश्चन हमारे पास है, निम्नलिखित शब्दों में कौन सा शब्द शुद्ध है? सोनित, सोनित, सोनित या सोनित। देखिए सब सोनित लिखा हुआ है लेकिन अलग अलग तरीका से लिखा हुआ है, ठीक है। तो दोस्तों नौ नंबर का आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी सोनित, ठीक है, ये अणो वाला नौ लगा हुआ है सोनित। चलिए आगे बढ़ेंगे, ये शुद्ध शब्द है। देखिए दस नंबर क्वेश्चन हम देखेंगे। दस नंबर क्वेश्चन हमारे पास है, यदि ए को बाद में कोई भी भिन्न स्वर आए तो ए किसमें परिवर्तन हो जाता है? ए, देखिए सब ए लिखा हुआ है, ठीक है, ए ए, ठीक है, आप लोग ध्यान से देख लीजिए ऑप्शन को। तो दस नंबर का आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों option number B is right answer होगा।
ए, ठीक है, ये भी ए लिखा है, अ और ये का मात्रा हलंत दे दिया है, ठीक है। ये क्या पढ़ाएगा, ए, ए में बदल जाएगा, ए वाला ये मात्रा इसमें बदल जाएगा, ठीक है। चलिए आगे देखेंगे ग्यारह नंबर क्वेश्चन। तो दोस्तों ग्यारह नंबर क्वेश्चन हमारे पास है, निम्नलिखित वाक्यों में कौन सा वाक्य शुद्ध है? कौन सा वाक्य शुद्ध है? आपके दर्शन कब होंगे? बी में है मैंने यह काम करा है। सी में है दोस्तों प्यास से होठ सूख रहा था। डी में क्या है, मेरा बात सुनो, मेरा बात सुनो। ऑप्शन नंबर ए का राइट आंसर दोस्तों ग्यारह का राइट आंसर ए होगा, ठीक है। ग्यारह का right answer option number A, आपके दर्शन कब होंगे। चलिए बारह नंबर क्वेश्चन से मिलाते हैं। बारह नंबर दोस्तों हमारे पास क्वेश्चन है, हाथ साफ करना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? हाथ धोना, हाथ सफा सफाई करना या चोरी करना। डी में दिया है गंदगी फैलाना। हाथ साफ करना का दोस्तों राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बारह का ऑप्शन सी, ठीक है, ऑप्शन सी यानी चोरी करना। हाथ साफ करना का मुहावरे का अर्थ क्या होता है? चोरी करना। चलिए आगे देखेंगे तेरह नंबर क्वेश्चन। देखिए तेरह नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित शब्दों में कौन सा शब्द शुद्ध है? शुद्ध शब्द से तीन या चार सवाल देता है, संधि से तीन या चार सवाल देता है दोस्तों, सर्वनाम संज्ञा के रिलेटेड देता है, समास के रिलेटेड, प्रत्यय अप्रत्यय जितना भी है ये सब का वीडियो बन चुका है, आप लोग जाकर जरूर देख देख लीजिए, ताकि आप लोग का वो वीडियो देखने से पूरा अब व्याकरण में जितना भी सवाल रिलेटेड पूछता है व्याकरण से वो आपका पूरा का पूरा क्लियर हो जाएगा। तो उस वीडियो को देखना ना भूलें, ठीक है। चलिए चौदह नंबर क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों। चौदह नंबर क्वेश्चन नहीं, तेरह नंबर दोस्तों, तेरह नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा शब्द शुद्ध है? हितैषी, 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 हितैषी। ये देखिए सब लिखा हुआ है, ठीक है, एक ही तरह एक ही शब्द लिखा हुआ है लेकिन अलग अलग तरीका से लिखा हुआ है, अलग अलग शब्द से लिखा हुआ है, ठीक है। तो तेरह नंबर का आपका राइट आंसर होगा दोस्तों option number C is right answer होगा। क्या होगा? हितैषी, ठीक है। चलिए चौदह नंबर देखेंगे, अंतिम में कौन सा प्रत्यय है? म है, ये बी में दिया है तिम है, सी में इम है और डी में दिया है तम है। दोस्तों प्रत्यय का भी उसमें जिक्र किया गया है उस व्याकरण के वीडियो में। तो दोस्तों चौदह का जो राइट आंसर होगा ना ऑप्शन नंबर सी होगा। क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी। इम जो है इसमें लास्ट में देखिए कहने पर अंतिम, इम जो कहने पर आ रहा है लास्ट में वो प्रत्यय होता है। और उपसर्ग में जो दोस्तों ये अन दिया है ना, अन, अन हो जाएगा उपसर्ग और तिम हो जाएगा, इम हो जाएगा दोस्तों प्रत्यय। आप लोग ध्यान देखेंगे आगे जो जुड़ता है उसको उपसर्ग बोलते हैं और जो पीछे जुड़ता है उसको प्रत्यय बोलते हैं। इसको दिमाग में अच्छा से बैठा लीजिएगा। देखिए दोस्तों पंद्रह नंबर क्वेश्चन हमारे पास है, पंद्रह नंबर देखिए, अष्टाध्यायी, अष्टाध्यायी कौन सा समास है? पहला दिया है द्विगु, बी में है दोस्तों अव्ययी भाव, और सी में है बहुव्रीहि, और डी में क्या है दोस्तों नई, न ई दिया है तो नई पढ़ाएगा, ठीक है। आप लोग ध्यान से क्वेश्चन को देखते चलेंगे तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों पंद्रह का right answer option number A is right answer होगा द्विगु। चलिए आगे देखेंगे सोलह नंबर क्वेश्चन। सोलह नंबर क्वेश्चन हमारे पास है, भारत में बेरोजगारी का मुख्य प्रमुख अध्यक्ष कारण क्या है? सती प्रथा, बी में दोस्तों दहेज प्रथा, सी में है जाति प्रथा, और डी में क्या है दोस्तों बाल विवाह प्रथा, बाल विवाह प्रथा। तो सोलह का जो राइट आंसर होगा ना option number C is right answer होगा। क्या होगा? Option number C is right answer, जाति प्रथा। चलिए आगे बढ़ेंगे, सत्रह नंबर क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों। सत्रह नंबर क्वेश्चन हमारे पास है, पेड़ का कमरा किसी किसकी रचना है? पेड़ का कमरा किसकी रचना है? विनोद कुमार शुक्ल, अशोक वाजपेयी, सी में है दोस्तों अमरकांत, और डी में क्या है यतीन्द्र मिश्र। क्या है? यतीन्द्र मिश्र। तो दोस्तों सत्रह का जो राइट आंसर आपका हो जाएगा option number A is right answer होगा सत्रह का, विनोद कुमार शुक्ल। चलिए अठारह नंबर क्वेश्चन से मिलाते हैं, बी आर नारायण ने किसी कहानी का अनुभव किया? कैसी कहानी जो है इसमें अनुभव किया है? देखिए ढहते विश्वास, बी में है दही वाली मंगम्मा, सी में है दोस्तों नगर, और डी में क्या है माँ। तो अट्ठारह का जो राइट आंसर होगा ना दोस्तों ऑप्शन नंबर राइट हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। क्या होगा? दही वाला मंगम्मा, दही वाली मंगम्मा का जिक्र किया गया है आपके पाठ में, बी आर नारायण ने किया है। चलिए आगे देखेंगे उन्नीस नंबर क्वेश्चन। देखिए दोस्तों उन्नीस नंबर क्वेश्चन हमारे पास है, कवित्री अनामिका का जन्म कब हुआ? कवित्री अनामिका का जन्म कब हुआ? तो इसका राइट आंसर देखिए क्या दिया है, ऑप्शन नंबर उन्नीस सौ इकसठ, उन्नीस सौ बासठ, तिरसठ या पैंसठ, ठीक है। इसका राइट हो जाएगा दोस्तों उन्नीस का आपका option number A is right answer होगा। क्या होगा? Option number A is right answer. तो चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है, तो देखिए दोस्तों बीस नंबर क्वेश्चन हमारे पास है, घनानंद की भाषा क्या है? घनानंद की भाषा क्या है? तो पहला ऑप्शन दिया अवधि, बी में है ब्रज भाषा, सी में है प्राकृतिक, और डी में क्या है पाली। तो बीस का जो राइट आंसर होगा ना option number B is right answer होगा, ब्रज भाषा, ठीक है, ब्रज भाषा घनानंद की भाषा है। चलिए आगे देखेंगे इक्कीस नंबर क्वेश्चन। इक्कीस नंबर क्वेश्चन हमारे पास है, किसके अनुसार सेनो, ठीक है, सिद्धांतों को भी बदल दिया था? सेनो सिद्धांतों को बदल दिया था। तो देखिए बेटियों के अनुसार, खोखा के अनुसार, सी में दिया हुआ है दोस्तों मदन के अनुसार, डी में क्या है गिरधन के अनुसार। तो इक्कीस का जो राइट आंसर होगा option number A B is right answer होगा। क्या होगा? Option number B is right answer. Khokha के अनुसार ये उनके सिद्धांतों को बदल दिए थे, सेनों को सिद्धांत को बदल दिए थे खोखा के अनुसार। चलिए आगे देखेंगे बाईस नंबर। दोस्तों बाईस नंबर क्वेश्चन हमारे पास है, दारिश नामक सोने के सिक्कों से भरा घड़ा किसे मिला था? ठीक है, हेकल, बी में है हरकस, सी में है दोस्तों वारेन हेस्टिंग्स और डी में क्या है विलियम जोन्स, विलियम जोन्स। तो जो 22 का आपका राइट आंसर होगा option number C is right answer होगा, वारेन हेस्टिंग्स। चलिए आगे देखेंगे तेईस नंबर। तेईस नंबर जो क्वेश्चन है, ढहते विश्वास किस भाषा से अनुदित है? ढहते विश्वास जो है किस भाषा से अनुदित है? पहला ऑप्शन दिया हुआ है कन्नड़, बी में है तमिल, सी में है उड़िया और डी में क्या है गुजराती। डी में क्या है गुजराती। तो दोस्तों तेईस का जो राइट आंसर होगा option number C is right answer होगा आपका। तेईस का राइट आंसर उड़िया होगा। चलिए आगे देखेंगे चौबीस नंबर क्वेश्चन। चौबीस नंबर क्वेश्चन हमारे पास है, दूर चट्टानों से ठंडी गोद में किस कवि की पंक्ति है? जमीन जीवानंद दास, जीवानंद दास। बी में है दोस्तों अनामिका, सी में है सुमित्रानंद पंत और डी में क्या है Rainer Maria Rilke, Rainer Maria Mielke. चलिए देखो दोस्तों देखे देखेंगे रिल्के लिखा हुआ है, ध्यान देंगे। तो दोस्तों चौबीस का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी राइट होगा। क्या होगा? डी राइट होगा, रेनर मारिया रिल्के। चलिए पच्चीस नंबर क्वेश्चन देखेंगे। पच्चीस नंबर क्वेश्चन हमारे पास है दोस्तों जीवानंद जीवनानंदन दास, ठीक है, जीवनानंदन दास की किस कविता को प्रबुद्ध आलोचकों द्वारा रविंद्रोत्तर युग के श्रेष्ठतम प्रेम कविता की संज्ञा दी गई? ठीक है, इसका देखिए पहला ऑप्शन दिया हुआ है मन हिम मन विहंगम, बी में है दोस्तों वनलता सेन, सी में है रूपसी बंगाला और डी में क्या है दोस्तों झारा पालक। क्या है? झारा पालक। तो दोस्तों पच्चीस का जो राइट आंसर होगा ना option number B is right answer होगा। क्या होगा? B is right answer Vanalata Sen. ठीक है, चलिए आगे देखेंगे छब्बीस नंबर क्वेश्चन। देखिए दोस्तों छब्बीस नंबर जो क्वेश्चन हमारे पास है, आध्यात्मिक शिक्षा से गांधी जी का क्या अभिप्राय है? पहला ऑप्शन दिया है पुस्तक की शिक्षा, बी में है यंत्रों की शिक्षा, सी में है बुद्धि की शिक्षा और डी में क्या है हृदय की शिक्षा। तो जो छब्बीस नंबर का राइट आंसर होगा option number D is right answer होगा, छब्बीस का डी इज राइट आंसर होगा। चलिए आगे देखेंगे सत्ताईस नंबर क्वेश्चन। देखिए सत्ताईस नंबर क्वेश्चन हमारे पास है, अबिनियों में उन्नीस दिनों के प्रवास के बाद दौरान लेखक के कितने गद्य की रचना की? सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस, तीस। दोस्तों सत्ताईस का जो राइट आंसर हो जाएगा आपका सत्ताईस का right answer option number A होगा। क्या होगा? Option number A is right answer होगा। ध्यान देते चलेंगे। देखिए अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन, अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन हमारे पास है, धरती कब तक घूमेगी किस भाषा से अनुदित कहानी है? उड़िया, गुजराती, राजस्थानी, कन्नड़। तो दोस्तों अट्ठाईस का जो राइट आंसर होगा ना option number C is right answer होगा, ऑप्शन नंबर सी स्थानी राजस्थानी। चलिए आगे देखेंगे उनतीस नंबर क्वेश्चन। उनतीस नंबर दोस्तों क्वेश्चन है, पापत्ति कौन सी कौन सा रोग था? पापत्ति को कौन सा रोग था?
टीटनेस, बी में है, बी में है दोस्तों हैजा, सी में है दोस्तों कैंसर और डी में है दोस्तों मेनिनजाइटिस, मेनिनजाइटिस। चलिए उनतीस का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी होगा। क्या होगा? मेनिनजाइटिस। चलिए देख लीजिए ऑप्शन ये वाला करेक्ट होगा। देखेंगे आगे तीस नंबर क्वेश्चन। दोस्तों अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि हर विषय का आपका तैयारी हो सके 2023 एग्जाम के लिए, ठीक है। और इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हैं प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए दोस्तों, ठीक है। बहुत ही मेहनत करके ऐसा ऐसा वीडियो बनाते हैं तो आपको लाइक करने का कोई भी पैसा नहीं लगता है, कोई फ्रॉड नहीं होता है, ठीक है। आप लोग निश्चित सौ परसेंट गारंटी देता हूँ आपका 2023 एग्जाम को करेक्ट कराने के लिए पंचानवे परसेंट, ठीक है दोस्तों, पंचानवे परसेंट आपको करेक्ट कराने का उम्मीद है, टारगेट है मुझे। चलिए इकतीस नंबर क्वेश्चन देखेंगे। तीस नंबर दोस्तों, उनतीस तो हो गया, तीस नंबर देखेंगे। वीरेन डंगवाल को किस कृति से, कृति के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला है? साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला है इसी दुनिया में दुष्चक्र, दुष्चक्र से सृष्टा। सी में है दोस्तों पहल पुस्तिका, डी में क्या है कवि ने कहा, डी में क्या है कवि ने कहा। तो दोस्तों जो तीस नंबर है ना, तीस का जो राइट आंसर होगा option number B is right answer होगा। क्या होगा? बी इज राइट आंसर, दुष्चक्र में सृष्टा। चलिए इकतीस नंबर क्वेश्चन देखेंगे। इकतीस नंबर क्वेश्चन है, परदेश की विधा पढ़ने का क्या परिणाम हुआ? सबकी बुद्धि भारतीय हो गई, सबकी बुद्धि विदेशी हो गई, सबकी बुद्धि आध्यात्मिक हो गई, और डी में क्या है उपयुक्त सभी। चलिए इकतीस का जो राइट आंसर होगा दोस्तों option number B is right answer होगा, सबकी बुद्धि विदेशी हो गई। देखेंगे बत्तीस नंबर क्वेश्चन, ठीक है। बत्तीस नंबर क्वेश्चन हमारे पास है दोस्तों, नगर कहानी किस लेखक द्वारा रचित है? पहला ऑप्शन देखिए ईश्वर पेटिकर, बी में है सात कोड़ी होता है, सी में है सुजाता और डी में क्या है श्रीनिवास। तो बत्तीस का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों option number C is right answer होगा। क्या होगा? सी इज राइट आंसर. चलिए आगे देखेंगे तैंतीस नंबर क्वेश्चन। देखिए दोस्तों तैंतीस नंबर क्वेश्चन हमारे पास है, लेखक के अनुसार मनुष्य के नाखून किसके जीवंत प्रतीक है? पहला ऑप्शन दिया है मनुष्यता के, बी में है दोस्तों सभ्यता के, सी में है पाशवी वृत्ति के और डी में है संदर्भ के, ठीक है। तो जो तैतीस का जो राइट आंसर होगा ना दोस्तों, तैतीस का option number C is right answer होगा। क्या होगा? सी इज राइट आंसर, पाशवी वृत्त के। चलिए आगे देखेंगे चौंतीस नंबर क्वेश्चन। देखिए चौंतीस नंबर क्वेश्चन हमारे पास है, हजारी प्रसाद द्विवेदी का जन्म कब हुआ? ठीक है, हजारी प्रसाद द्विवेदी का जन्म कब हुआ? उन्नीस सौ सात, उन्नीस सौ छः, उन्नीस सौ पाँच, उन्नीस सौ चार। तो दोस्तों हजारी प्रसाद द्विवेदी का जन्म होगा, आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों option number A is right answer होगा। चौंतीस का option number A is right answer होगा। तैंतीस का आप लोग ध्यान दिए ना दोस्तों, तैंतीस का ऑप्शन नंबर सी इज होगा। चलिए आगे देखेंगे पैंतीस नंबर क्वेश्चन। देखिए दोस्तों पैंतीस नंबर क्वेश्चन हमारे पास है, रही रास, रही रास किसकी कहानी, किसकी रचना है? गुरु गोविंद सिंह, बी में है गुरु नानक, सी में है गुरु नानक और डी में क्या है घनानंद। ये नानक दिया है सिर्फ, ठीक है। तो दोस्तों पैंतीस का जो राइट आंसर होगा ना, पैंतीस का आपका right answer option number B is right answer होगा गुरु नानक, ठीक है, पूरा नाम गुरु नानक। चलिए देखेंगे छत्तीस नंबर क्वेश्चन। तो दोस्तों छत्तीस नंबर क्वेश्चन हमारे पास है, लक्ष्मी के बड़े पुत्र को का क्या नाम था? लक्ष्मी के जो बड़े पुत्र थे उनका क्या नाम था? अच्युत, बी में है गुणनिधि, सी में लक्ष्मण और डी में क्या है शंकर। तो दोस्तों छियालीस का जो राइट, छत्तीस सॉरी छत्तीस जो नंबर जो क्वेश्चन है इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, क्या होगा? अच्युत। चलिए आगे देखेंगे सैंतीस नंबर क्वेश्चन। देखिए सैंतीस नंबर क्वेश्चन हमारे पास है, एक वृक्ष की हत्या में कवि शहर को किसकी, किससे बचाने की बात करता है? लुटेरों से, देश के दुश्मनों से, नदियों से, इनमें से कोई नहीं। जो सैंतीस नंबर क्वेश्चन है इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, नदियों से बचाना चाहता है, ठीक है। चलिए अड़तीस नंबर क्वेश्चन देखेंगे। अड़तीस नंबर क्वेश्चन हमारे पास है, गांधी जी का दक्षिण अफ्रीका प्रवास कब से कब तक था? देखिए अठारह सौ तिरानवे से अठारह सौ चौदह तक, अठारह सौ बानवे से अठारह सौ तेरह तक, अठारह सौ चौरानवे से चौदह तक, अठारह सौ तिरानवे से उन्नीस सौ तेरह तक। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा दोस्तों अड़तीस का, अड़तीस का आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, अठारह सौ तिरानवे से उन्नीस सौ चौदह तक। चलिए आगे देखेंगे उनचालीस नंबर क्वेश्चन। उनचालीस नंबर क्वेश्चन है, अब इंडिया बिरजू महाराज को संगीत नाटक अकादमी अवार्ड मिला तब तक उनकी उम्र क्या थी? पहला ऑप्शन उन्नीस सैंतीस वर्ष, बी में है छब्बीस वर्ष, सी में है दोस्तों पच्चीस वर्ष और डी में क्या है चौबीस वर्ष। तो दोस्तों उनचालीस का जो राइट आंसर होगा ना option number A is right answer होगा, ठीक है, सत्ताईस वर्ष। चालीस नंबर क्वेश्चन देखेंगे। चालीस नंबर क्वेश्चन हमारे पास है, कवि ने माली मालिन किसे कहा है? शंकर पार्वती, गणेश लक्ष्मी, कृष्णा राधा, राम सीता। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा चालीस नंबर का आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, क्या होगा? Option number C is right answer होगा कृष्ण राधा। चलिए इकतालीस नंबर क्वेश्चन देखेंगे, मंगू के अलावा उसकी माँ की कितनी संतानों थी? दो, तीन, चार या एक। तो दोस्तों इकतालीस नंबर का जो राइट आंसर होगा ना option number B is right answer होगा। आप लोग ध्यान देंगे बी इज राइट यानी कि तीन संतान थी। चलिए आगे देखेंगे बयालीस नंबर क्वेश्चन हमारे पास है दोस्तों, अज्ञेय, ठीक है, अज्ञेय का जन्म हुआ उन्नीस सौ दस ईस्वी, उन्नीस सौ ग्यारह, उन्नीस सौ बारह, उन्नीस सौ तेरह। तो बयालीस का आपका जो राइट आंसर होगा option number B is right answer होगा उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी। क्या होगा? उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी। चलिए तैंतालीस नंबर क्वेश्चन देखेंगे। तैंतालीस नंबर क्वेश्चन हमारे पास है, दिनकर की किस कृति के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला है?
रश्मि रथी, बी में संस्कृति के चार अध्याय, सी में उर्वशी और डी में क्या है रेणुका। तो दोस्तों तैतालीस नंबर जो क्वेश्चन है ना, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, क्या होगा? उर्वशी। आगे देखेंगे चौवालीस नंबर क्वेश्चन, तौबत खाने में इबादत खाने, नहीं दोस्तों नौबत खाने लिखा है, ठीक है, सॉरी गलत पढ़ दिए हैं। नौबत खाने में इबादत खान, इबादत साहित्य की कौन सी विधा है? निबंध है, कहानी है, व्यक्ति चित्र है, साक्षात्कार है। दोस्तों चौवालीस का जो राइट आंसर होगा option number C is right answer होगा, व्यक्ति चित्र है। आगे देखेंगे पैंतालीस नंबर क्वेश्चन, पैंतालीस नंबर दोस्तों क्वेश्चन हमारे पास है पंडित बिरजू महाराज, उनसे रिलेटेड है। लखनऊ, देखिए आगे क्या लिखा है, लखनऊ घराने की किस पीढ़ी के कलाकार हैं? छठी पीढ़ी, सातवीं पीढ़ी, नौवीं पीढ़ी, आठवीं पीढ़ी। तो दोस्तों पैंतालीस का जो राइट आंसर होगा ना, option number B is right answer होगा। क्या होगा? सातवीं पीढ़ी के कलाकार थे। चलिए आगे देखेंगे छियालीस नंबर क्वेश्चन। दोस्तों छियालीस नंबर क्वेश्चन है हमारे पास है, सीता के बेटों ने सीता को कितने रुपए माहवारी खर्च देने का निर्णय लिया? पहला ऑप्शन दिया पचास रुपये, पचहत्तर रुपये, सौ रुपये या साठ रुपये। तो दोस्तों छियालीस का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए होगा। क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए यानी कि पचास रुपये। सैंतालीस नंबर क्वेश्चन देखेंगे, उत्तर भारत से नागरिक लिपि के लेख कब से मिल मिलने लगते हैं? आठवीं सदी, छठवीं सदी, नौवीं सदी या चौथी सदी? तो दोस्तों उत्तर भारत से नागरिक लिपि के लेख कब से मिलने लगे? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सैंतालीस का हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। क्या होगा? Option number A is right right होगा, आठवीं सदी से मिल रहा है। चलिए आगे देखेंगे अड़तालीस नंबर क्वेश्चन। अड़तालीस नंबर क्वेश्चन हमारे पास है दोस्तों, बहादुर को कितने रुपए की चोरी का इल्जाम लगा था? दस रुपये, ग्यारह रुपये, बारह रुपये या तेरह रुपये? तो अड़तालीस का जो राइट आंसर होगा ना, option number B is right answer होगा। क्या होगा? बी इज राइट आंसर हो जाएगा। मिलत ने इनको चोरी का इल्जाम लगा था ग्यारह रुपये का। चलिए उनचास नंबर क्वेश्चन देखेंगे, भारत माता कविता में भारत का कैसा चित्र प्रस्तुत किया गया है? आदर्श, काल्पनिक, यथार्थ और बी में है, डी में है दोस्तों इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों उनचास का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी होगा, यथातथ्य। ठीक है, यथातथ्य। ठीक है, तो आप लोग को उनचास नंबर क्लियर हो चुका। पचास नंबर और लास्ट क्वेश्चन देखेंगे। ठीक है, देखिए दोस्तों उनचास नंबर क्वेश्चन हमारे पास है, जातीय और अस्तिमता की दृष्टि के इतिहास का प्रभाव कौन सा है? ठीक है, पहला है विच्छिन्न, बी में है अविच्छिन्न और सी में है दोस्तों विच्छिन्न और अविच्छिन्न दोनों, और डी में क्या है दोस्तों इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी। क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी होगा विच्छिन्न और अविच्छिन्न दोनों। चलिए आपका पचास नंबर पचास ऑब्जेक्टिव हिंदी के 2018 के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जितना भी आया था ऑब्जेक्टिव वो बता दिए। अगर हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ठीक है दोस्तों। अगर आप लोग को इसमें से अगर आप लोग उतारते हैं तो आपका आंसर यहाँ पर है, ठीक है, तो आंसर को भी लिख लेंगे ताकि आप लोग को आसानी होगा। चलिए आप लोग को आंसर भी क्वेश्चन भी दोनों बता दिए हैं। अगर आप लोग को ये वीडियो पसंद आया तो ज़रूर लाइक कर दीजिएगा दोस्तों, लाइक बिना नहीं हटिएगा, ठीक है। लाइक करने से कुछ नहीं होता है, उम्मीद आपसे बना रहता है कि आप लोग लाइक कीजिएगा, तभी तो ऐसा ऐसा वीडियो लाते हैं, आप लोग को मेहनत करते हैं। देखिए आपको लाइक जरूर कर दीजिए। थैंक्स, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में।